नमस्कार दोस्तों, आपका आपके अपने चैनल में स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे आज के कुछ एक महत्वपूर्ण एजुकेशनल और एम्प्लॉयमेंट्स अपडेट्स के बारे में। तो चलिए दोस्तों करते हैं वीडियो को स्टार्ट। सबसे पहले अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो एनओएस ने जो है वो परीक्षाओं की डेट शीट यहाँ पे जारी कर दी है। तो एनओएस की जो परीक्षाएं हैं वो 12 अक्टूबर से लेकर 23 नवंबर तक चलेंगी और इसी के साथ जो एनओएस है उन्होंने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पे कौन सा एग्ज़ाम किस दिन होगा उसकी डेट शीट वहाँ पे अपलोड कर दी है। तो आप एनओएस की वेबसाइट पे जाके जो है वो अपने एडमिट कार्ड और जो डेट शीट है वो डाउनलोड कर सकते हो। और इसी के साथ ये जो परीक्षाएं हैं वो दोपहर दो तीस से लेके शाम पाँच तीस तक जो है वो चलेंगी। नेक्स्ट बात करें तो लीट और पैट के लिए जो है वो एक बार फिर से स्पॉट राउंड काउंसलिंग जो है जो है वो होगी। तो आपका जो पॉलिटेक्निकल एंट्रेंस टेस्ट हुआ था और इसी के साथ जो आपका लेटर एंट्री एंट्रेंस टेस्ट हुआ था पॉलिटेक्निकल के लिए, तो उसके लिए जो यहाँ पे एक बार फिर से जो सीटें थी वो खाली रह गई थी, तो उसके लिए अब फिर से एक बार जो है वो ओपन राउंड या स्पॉट राउंड काउंसलिंग होगी। और ये जो आपकी काउंसलिंग है वो चौदह अक्टूबर से जो है वो स्टार्ट होगी। तो इसके लिए ये आपकी जो काउंसलिंग है वो यहाँ पे बारह अक्टूबर से लेकर चौदह अक्टूबर तक चलेगी। और इसके लिए जिन भी अभ्यर्थियों ने यहाँ पे टेस्ट दिया था वो जहाँ जहाँ कॉलेजेस खाली है, जिन जिन कॉलेजेस में वहाँ पे सीटें वैकेंट हैं, जहाँ पे सीटें खाली रह गई हैं, उनको उन कॉलेजेस में जाना होगा। और ये काउंसलिंग आपकी सुबह नौ से दोपहर बारह बजे तक जो है वो चलेगी। फिर वहाँ पे जितने लोग आए होंगे जिन्होंने उस काउंसलिंग को अटेंड करा होगा उनकी वहाँ पे मेरिट लिस्ट जो है वो बनेगी और ये जो मेरिट लिस्ट है वो दोपहर डेढ़ बजे जो है वो जारी कर दी जाएगी और उसके बाद मेरिट बेस पे यहाँ पे एडमिशन्स मिल जाएंगी। और जो अगर सपोज यहाँ पे बारह से चौदह तक चलेगी तो अगर तेरह को फिर से ये जो मेरिट लिस्ट है वो नए सिरे से बनेगी, यानी कि जो जिन्होंने भी यहाँ पे बारह को अगर जो भी मेरिट लिस्ट बनी थी वो मान्य यहाँ पे नहीं होगी। फिर उसके बाद जो फोर्टीन अक्टूबर होगी उसके लिए फिर से एक नई मेरिट लिस्ट जो है वो बनेगी और मेरिट लिस्ट मतलब एक एक दिन के लिए ही बनेगी। जितने अभ्यर्थी गए होंगे एक दिन में उनकी मेरिट लिस्ट बनेगी, उनको एडमिशन मिलेगी। फिर नेक्स्ट डे जितने जाएंगे उनको वहाँ पे मेरिट लिस्ट बनेगी और फिर उनको वहाँ पे एडमिशन मिलेगी। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो नेक्स्ट अपडेट आपका जेबीटी बैच वाइज भर्ती से है। तो अभी भी जेबीटी बैच वाइज भर्ती पर यहाँ पे सस्पेंस बना हुआ है। पहले यहाँ पे नोटिफिकेशन आ गया था कि जो भी बैच वाइज है भर्ती जो है जेबीटी की वो की जाए, उसके लिए इंस्ट्रक्शंस और जो भी रूल्स थे वो आ गए थे। लेकिन अब यहाँ पे ये हुआ बात हुई कि कुछ एक जो अभ्यर्थी थे उन्होंने जेबीटी के साथ बीएड भी यहाँ पे करी हुई थी। अब जिनको भी एडिशनल क्वालिफिकेशन होती है उनको यहाँ पे एक मार्क्स जो है वो एक्स्ट्रा दिया जाता है जब भी आपकी काउंसलिंग होगी बैच वाइज। तो जिनकी भी एडिशनल क्वालिफिकेशन होगी, सपोज किसी कोई जेबीटी ग्रेजुएट है, कोई सिंपल जेबीटी ही है, कोई जेबीटी ग्रेजुएट पोस्ट ग्रेजुएट है, कोई जेबीटी भी करी है उसने साथ में, तो उनको उन्होंने जो भी एडिशनल यहाँ पे क्वालिफिकेशन होगी जिस भी अभ्यर्थी की, जिस भी कैंडिडेट की, तो उनको यहाँ पे जो है वो एक मार्क्स एक्स्ट्रा मिलता है। तो इसी के रिगार्डिंग जो है वो कुछ एक बातें क्लियर नहीं थी, जिसके कारण जो डीसी थे उन्होंने यहाँ पे क्लैरिफिकेशन जो है वो वहाँ पे जो भी एजुकेशन निदेशालय था वहाँ से मांगा हुआ है, लेकिन अभी तक उनको यहाँ पे ये उसका कोई भी यहाँ पे क्लैरिफिकेशन नहीं आया हुआ है। तो यहाँ पे अभी भी जेबीटी बैच वाइज भर्ती पे जो है वो सस्पेंस बना हुआ है। तो जैसे ये क्लैरिफिकेशन आएगा तो अगर ये आचार संहिता, चुनाव आचार संहिता से पहले आ गया तो यहाँ पे बैच वाइज भर्ती हो सकती है, अगर नहीं आया तो फिर यहाँ पे भी जेबीटी बैच वाइज भर्ती जो है वो लटक जाएगी। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो नेक्स्ट अपडेट आपका जो आपकी बीएड में टीचिंग प्रैक्टिस होती है उससे रिलेटेड है। तो यहाँ पे जितने भी बीएड कॉलेज हैं हिमाचल में जिनकी अभी भी टीपी चली हुई है, तो वहाँ पे जितने भी आपके यहाँ पे अस्सी फीसदी जो भी कॉलेज हैं वो यहाँ पे ऐसा काम कर रहे थे कि यहाँ पे एक रूल बना हुआ है कि जो भी टीपी के लिए स्टूडेंट्स जाएंगे वहाँ पे एक हज़ार बच्चों के लिए दस जो बीएड प्रशिक्षु हैं या जो भी बीएड के स्टूडेंट हैं वो ही वहाँ पे उनको पढ़ाने जा सकते हैं एक स्कूल में। जैसे अगर किसी स्कूल में एक हज़ार बच्चे तो वहाँ पे दस जो बीएड के कैंडिडेट्स हैं या जो भी बीएड के स्टूडेंट्स हैं वो ही जा सकते हैं। लेकिन यहाँ पे हिमाचल ऐसा हो रहा था कि वहाँ पे जो, जो भी स्कूल्स में टीपी की टीचिंग प्रैक्टिस लगी हुई थी वहाँ पे दस से पंद्रह बच्चे जो थे वो वहाँ पे चले जा रहे थे, यानी कि दस से ज़्यादा बच्चे चले जा रहे थे। और कुछ एक कॉलेजेस में ऐसी भी कंप्लेंट्स मिली थी कि मैक्सिमम जितने भी कॉलेजेस हैं वहाँ पे कुछ एक बच्चे जो नॉन अटेंडिंग बीएड कर रहे हैं, यानी कि वहाँ पे वो बीएड की उनकी क्लासेस लग रही हैं ऑन पेपर, लेकिन वो कॉलेज नहीं आ रहे हैं। तो इसकी भी शिकायतें जो थी वो मिली हुई थी। अब यहाँ पे जो है वो बच्चे जितने भी बीएड के हैं वो वहाँ पे प्राइवेट कॉलेज में अच्छी खासी फ़ीस लगती है, भारी भरकम वहाँ पे फ़ीस लगती है, लेकिन जो काम है वो रूल्स के अकॉर्डिंग नहीं हो रहा है, जो भी इंस्ट्रक्शंस दी होती हैं उनके अकॉर्डिंग नहीं हो रहा है। तो इसके लिए जो आपका प्राइवेट रेगुलेटरी कमीशन है उन्होंने एक कमेटी तैयार करी है और वो जो है वो जहाँ पे जितने भी बीएड कॉलेज है हिमाचल में वहाँ पे जाके वो उनकी चेकिंग करेंगे। वो कभी भी उनकी चेकिंग कर सकते हैं कि क्या जो भी टीपी है वो रूल्स के अकॉर्डिंग लग रही है या कुछ एक बच्चे जो नॉन अटेंडिंग है वो आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं। तो इसके रिगार्डिंग ये जो थी वो अभी की एक न्यूज़ थी। अपडेट की बात करें तो यहाँ पे कैबिनेट में मंजूरी मिलने के बावजूद अभी तक शुरू नहीं हुई एनटीटी भर्ती। तो आपकी जो एनटीटी भर्ती है उसको जो कैबिनेट से अप्रूवल मिल गई थी, लेकिन अभी आपको पता ही है कि ये भर्ती जो है वो आउटसोर्सेस बेस पे होगी। अब आउटसोर्सेस बेस पे होगी तो यहाँ पे जो कंपनियों को टेंडर हैं वो अभी तक जो है वो पास नहीं हुए हैं। यहाँ पे टेंडर पहले पे जाएगा, पास होगा, फिर कोई कंपनी उस टेंडर को खरीदेगी जिसके भी मतलब रूल्स एंड रेगुलेशंस होंगे। तीन चार कंपनियाँ पाँच जो भी आएंगी उनमें से किसी एक कंपनी को वहाँ पे टेंडर मिलेगा। तो टेंडर प्रक्रिया जो है वो अभी तक कंप्लीट नहीं हुई।
पाई गई है। तो यहाँ पे टेंडर प्रक्रिया जो वो नहीं हुई है, तो इसके लिए जो है वो आपकी आउटसोर्सेस की भर्ती यहाँ पे जो है वो अटकी हुई है। तो जब तक ये टेंडर पास नहीं होते तब तक यहाँ पे एनटीटी की भर्ती ये जो है वो नहीं होगी। तो जैसे जल्दी जितनी जल्दी यहाँ पे टेंडर पास हो जाएगा उतनी जल्दी ही यहाँ पे आपकी एनटीटी की भर्ती जो है वो हो जाएगी। अब यहाँ पे लास्ट में अगर हम लोग बीएड ऑनलाइन काउंसलिंग की बात करें तो आपको पता ही है कि पिछले कल जो है वो BEd second round mop up के लिए यहाँ पे ऑनलाइन लिंक जो है वो ओपन हो गया है। तो आज और कल और आज जो है वो लास्ट डेट है, यानी कि जो आपकी यहाँ पे आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है सेकंड राउंड काउंसलिंग के लिए, उसकी डेट यहाँ पे 10 और 11 है। तो 10 तो कल हो गई और आज जो है वो लास्ट डेट है उसके लिए अप्लाई करने के। तो आपके लिए अब बड़ा अपडेट यही है कि आज जो है वो बीएड में एडमिशन्स लेने के लिए लास्ट डेट है। तो यहाँ पे जिन्होंने भी एंट्रेंस टेस्ट दिया वो सारे यहाँ पे एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए। तो जिन्होंने अभी तक अप्लाई नहीं करा वो आज अप्लाई कर दें, अदरवाइज उनको यहाँ पे सीट्स अलॉट नहीं होंगी। अगर कुछ एक स्टूडेंट्स हैं जो यहाँ पे अप्लाई नहीं करते हैं तो उनको आज लास्ट डेट ही है, अगर आज रह गए अप्लाई करने के लिए तो अब उसके बाद क्या पता काउंसलिंग हो या ना हो, तो यहाँ पे वो जल्दी से अप्लाई कर दें, अदरवाइज उनको यहाँ पे जो सीट्स है वो अलॉट नहीं होगी। तो जिन्होंने अभी तक अप्लाई नहीं करा है वो अप्लाई कर दें। और अप्लाई कैसे कैसे करना है इस पर मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाई है जिसका लिंक जो है मैं आपको आई बटन पे जो है वो दे दूंगा, तो आप वहां से भी चेक कर सकते हो, या तो आप मेरे यूट्यूब चैनल पे जाके जो है वो वीडियो देख सकते हो कि कैसे कैसे जो है वो आपने वहाँ पे अप्लाई करना है। इसके बाद जो आपके अलॉटमेंट लेटर है वो यहाँ पे चौदह अक्टूबर को जो है वो जारी होंगे और उसके बाद जो एडमिशनें चलेंगी वो पंद्रह से लेकर सतारह अक्टूबर तक चलेंगी। तो यहाँ पे अप्लाई करने के लिए क्राइटेरिया वही है कि जिन्होंने एंट्रेंस टेस्ट दिया है वो सभी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। वो ही अप्लाई नहीं कर पाएंगे जिनकी एडमिशनें हो गई हैं और उन्होंने जब एडमिशन ली, ली थी, जब ऑनलाइन फी, फीस पेमेंट करी थी तो कॉलेज अपग्रेडेशन का एक ऑप्शन आया होता है। अगर उस टाइम उन्होंने वहाँ पे नो सेलेक्ट कर दिया है कि वो इन फ्यूचर अपना कॉलेज अपग्रेड नहीं करेंगे तो सिर्फ वो ही अभी अप्लाई नहीं कर सकते हैं, बाकी जितने भी कैंडिडेट हैं यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो जल्दी से जो है वो आप अप्लाई कर लो। कैसे करना है मैंने आपको बता दिया है। अब बात करें कि क्या इसके बाद भी एक मोपअप राउंड या ओपन राउंड या आप उसको स्पॉट राउंड काउंसलिंग बोल दो, क्या होगी या नहीं होगी। तो अभी भी जो है वो बारह सौ सीटें खाली चल रही हैं, तो अभी आपकी बारह सौ सीटें खाली चल रही हैं, तो मस्त मतलब यहाँ पे मोस्ट प्रॉब्ली ये है कि कुछ लोगों को मोपअप राउंड जो पहले हुआ था उसमें सीट्स मिल गई होगी, तो वहाँ से भी वो कॉलेज चेंज करेंगे कुछ लोग अभी। तो यहाँ पे मोस्ट प्रॉब्ली यही बात है कि इस राउंड के बाद भी हंड्रेड वन परसेंट यहाँ पे सीटें खाली रह जाएंगी। तो उसके बाद एक और राउंड यहाँ पे पॉसिबल है बीएड का। अभी ऐसे हम प्रेडिक्शन ही कर सकते हैं, लेकिन मे बी जैसा भी चला हुआ है अभी भी यहाँ पे बारह सौ सीटें खाली हैं और इवन गवर्नमेंट कॉलेजेस में भी यहाँ पे सीटें जो है वो खाली चल रही हैं।
तो मोस्ट प्रोबेबली यही है कि इसके बाद भी यहाँ पे जो है वो सीटें खाली रह जाएंगी। तो अभी तो आप अप्लाई कर लो, फिर ये सारा कन्फ्यूजन उसी दिन दूर होगा जिस दिन जो है वो यहाँ पे आपकी जब सोलह तक को लास्ट डेट है, तो सोलह के बाद ही ये सारा क्लैरिफाई हो जाएगा कि अगला राउंड होगा या नहीं होगा। तो दोस्तों ये थे हमारे आज के कुछ एक अपडेट। अगर आपको यहाँ पे कोई प्रॉब्लम आती है तो आप लोग जो है वो मुझे मेरे telegram group को पहले ज्वाइन कर लो, जिसका लिंक जो है मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। उसके बाद जो है वो आपने मुझे एक पर्सनली मैसेज करना है, जो भी आपका प्रॉब्लम होगी या डाउट होगा तो वहाँ पे मैं आपका प्रॉब्लम या डाउट को दूर करने की पूरी कोशिश करूँगा। तो दोस्तों ये थे हमारे कुछ एक अपडेट। अगर आप लोगों की वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें तथा ऐसे अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहें। धन्यवाद।